हेलो, मैं सरोज आ गया आज नया एक मिनी ब्लॉग लेकर के। तो अपना कैलिपर जो है यहाँ ख़राब है तो कैलिपर में क्या ख़राबी है पहले खोल करके देख लेते हैं हम लोग। तो चलिए, खोलने के बाद पता चला है हम लोगों को जो है स्प्रिंग जो है टूटा हुआ है। स्प्रिंग टूटा हुआ तो इसके बदले में हम लोग क्या लगाते हैं, बेल स्प्रिंग। तो बेल स्प्रिंग कैसे लगाते हैं देख लेते हैं। पहले जिस अवस्था में पुरानी वाली स्प्रिंग था उस अवस्था में हम लोग फिर से लगा लेंगे। वापस से लगा लेने के बाद बोल्ट से हम लोग जैसे टाइट था वैसे ही हम लोग टाइट कर लेंगे। तो टाइट कर लेने के बाद क्या करेंगे, जो अपना एडोप्टर वाली बोल्ट है उसको नीचे वाली उसको खोल लेंगे। खोल लेने के बाद बेल स्प्रिंग उस पर बैठा करके टाइट कर लेंगे। और उसके बाद जो वायर वाली जो बोल्ट होता है जिससे वायर टाइट होता है उसको भी खोल लेंगे। उस पर जो है ये वाशर हटा करके फिर स्प्रिंग बैठा करके वाशर डाल करके इसको भी टाइट कर लेंगे। तो फिर अपना ब्रेक जो है प्रॉपर काम करने लगेगा। उसके बाद ब्रेक वायर डालेंगे और ब्रेक एडजस्ट करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा।